एक film फ्लॉप क्या हुई कि Rohit Shetty को समझ आ गया कि दम तो आखिर ajay devgan में ही है, असली स्टार ajay devgan ही है। Rohit Shetty की सलंग फिल्में सुपरहिट है और Rohit Shetty ने कई इंटरव्यूज में घमंड से ये बात कही है कि मैंने लगातार बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल फिल्में दी है। लेकिन पिछली film circus ने बॉक्स ऑफिस पर जो कुछ किया उससे Rohit Shetty कहीं भी अपना घमंड दिखाने लायक नहीं रहे। circus film में ranveersingh के डबल रोल और इंडस्ट्री के बेहतरीन एक्टर्स को लेकर भी इस film को Rohit Shetty हिट नहीं कर पाए। और अब Rohit Shetty को समझ आ गया है कि उन्हें अपने पुराने ट्रैक को ही फॉलो करना चाहिए, ये नया काम या नए एक्टर के साथ जो वो काम करना शुरू कर रहे हैं ये नहीं करना चाहिए। Rohit Shetty ने circus के बाद अब फिर से ajay devgan के साथ एक film की घोषणा की है। हम सब जानते हैं कि Rohit Shetty को इंडस्ट्री में चांस देने वाले ajay devgan ही है और Rohit Shetty ने अपने करियर में सबसे ज्यादा फिल्में ajay devgan के साथ ही बनाई हैं। बस एक akshay kumar के साथ और ranveersingh के साथ दो फिल्में, बाकी वो लगातार ajay devgan के साथ ही काम करते आए हैं। फिर चाहे उनकी film सिंघम हो, गोलमाल हो या फिर ये film जिसकी नए साल होते ही Rohit Shetty ने घोषणा कर दी है। जी हाँ, एक बार फिर से Rohit Shetty ajay devgan के साथ काम कर रहे हैं। Rohit Shetty ajay devgan को film का नरेशन दे रहे हैं। सिंघम की सीरीज की अगली film है जो ajay devgan के साथ Rohit Shetty बना रहे हैं और Rohit Shetty ने इस film की प्लानिंग लेवल पर ही film को सुपरहिट घोषित कर दिया है और ये तक कह दिया है कि मेहनत से पहले भी फिल्में बनाते आए हैं और अब भी मेहनत से फिल्में बनाते आएंगे। ajay devgan ने 2023 लगते ही सबसे पहली पोस्ट इसी चीज़ की की है कि Rohit Shetty से उन्होंने सिंघम अगेन का नरेशन सुना है। तो कह सकते हैं कि एक बार फिर से Rohit Shetty और ajay devgan की सुपरहिट जोड़ी साथ आती नजर आ रही है। इस film के साथ ये 11वां प्रोजेक्ट होगा जिसमें ये दोनों एक साथ काम करेंगे और पिछले सारे प्रोजेक्ट्स इनके सुपरहिट हुए हैं। अब फैंस का इस पर तरह-तरह का रिएक्शन आ रहा है। लोगों का Rohit Shetty को कहना है कि एक फ्लॉप film हुई तब जाकर Rohit Shetty की अकल ठिकाने आई कि ajay devgan के साथ काम करके ही हिट फिल्में बनती है।